Hello students, welcome to my YouTube channel. आप देख सकते हैं अभी की बड़ी खबर है ये, छत्तीसगढ़ में अनलॉक होंगे स्कूल। जी हाँ, 16 जून से स्कूल खोलने पर विचार कर रही है सरकार। शिक्षा मंत्री बोले परिस्थितियां ठीक रही तो लगेंगी क्लासेस। जी हाँ, देखिए क्या है ये खबर। छत्तीसगढ़ में पिछले एक साल से बंद पड़े स्कूल अब खुलने जा रहे हैं। इसे लेकर प्रदेश की सरकार विचार बना रही है। सोमवार को स्कूल खोले जाने के मुद्दे पर मीडिया से बात करते हुए शिक्षा मंत्री प्रेम साय सिंह टेकाम ने कहा कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो 16 जून के बाद स्कूल खोले जा सकते हैं। हम इस पर विचार कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री ने स्कूलों को खोलने और वहां हर हाल में कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की प्लानिंग करने अफसरों को कहा है। आगे देखते हैं, 16 जून से पहले प्रदेश सरकार की एक अहम बैठक हो सकती है, जिसमें यह तय होगा कि अगर प्रदेश में स्कूल खुलते हैं तो किस तरह की गाइडलाइन होगी। शिक्षा मंत्री ने दरअसल पत्रकारों से पूछा था कि कोरोना संक्रमण घट रहा है तो क्या स्कूल खुलने की उम्मीद है। इस सवाल के जवाब में टेकम जी ने कहा था कि आशा तो रखनी ही चाहिए, आशा के बल पर तो आकाश टिका है। हम स्कूल खोलने पर काम कर रहे हैं, बड़ी क्लासेस के बच्चों को बुलाया जा सकता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, इस साल फरवरी के महीने में स्कूल खुले थे, तब 9वीं से 12वीं तक के स्टूडेंट्स को बुलाया गया था। इन स्टूडेंट्स के बच्चे बचे हुए सिलेबस को पूरा कराया गया था, परीक्षा की तैयारी कराई गई थी। इस बार भी अफसर इसी तरह से शुरुआत करने में बड़ी क्लासेस के बच्चों को स्कूल बुलाने पर मंथन कर रहे हैं। कोरोना की तीसरी लहर को भी प्रदेश में डर का माहौल है। इस बीच शिक्षा विभाग काफ़ी फूक फूक कर कदम रख रहे हैं। फीस माफ की मांग फिर से हो गई है तेज। जी हाँ, ये भी हम जानते ही होंगे। तो देखिए ये बड़ी खबर है, जब स्कूल खुलने की बात हो रही है 9वीं से दस बारहवीं तक के बच्चों की, तो कॉलेजेस भी खुलेंगे, चाहे ये कोई भी स्कूल हो, रेसिडेंशियल स्कूल हो या फिर गवर्नमेंट, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की कोई भी स्कूल हो, स्कूल खुलने की बात कह रहे हैं। और 16 जून से हो सकता है कि 9वीं से 12वीं की स्कूल खुल जाए, पहली बात। दूसरी बात, जब स्कूल खुल रहे हैं तो कॉलेजेस भी खुलने की उम्मीद कर सकते हैं। और यहाँ पे हम ये भी उम्मीद कर सकते हैं कि cgvyapam का जो एग्ज़ाम होना है वो भी अब हो सकता है, क्योंकि एग्ज़ाम किस केस में नहीं होते, जब केसेस बढ़ रहे होते, लेकिन अभी केसेस कम होते जा रहे हैं। तो हम एक अनुमान लगा के चल, चल सकते हैं कि cgvyapam का जो एग्ज़ाम है, C G P T, P A T, P P T, P P H T, M C A, B Ed, nursing, जो भी एग्ज़ाम cgvyapam कराती है वो भी इस साल हो सकते हैं। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए। जो भी अपडेट चाहते हैं, एक बड़ी बैठक होगी कहा जा रहा है 16 जून के पहले, जो भी बैठक में फैसला लिया जाएगा हम आपको अपडेट करते जाएंगे। तो इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.